वर्ण विचार फोनोलॉजी। बोलते समय हम अनेक शब्दों का प्रयोग करते हैं। ये शब्द अनेक ध्वनियों से मिलकर बनते हैं। ध्वनियों के लिखित चिन्ह को वर्ण कहते हैं। नीचे दिए गए चित्र को देखिए और उनके नीचे लिखे शब्द पढ़िए। फूल, हाथी, केला, टोपी। ये सभी शब्द कई ध्वनियों, वर्णों के मेल से बने हैं। फूल, फ जमा उ जमा ल जमा अ। हाथी, ह जमा आ जमा थ जमा ई। केला, क जमा ए जमा ल जमा आ। टोपी, ट जमा ओ जमा प जमा ई। इन सभी में चार चार ध्वनियाँ हैं। इन ध्वनियों के और टुकड़े नहीं किए जा सकते। ये वर्ण हैं। वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके और टुकड़े नहीं किए जा सकते, वर्ण या अक्षर कहलाती है। हिंदी वर्णमाला। वर्णों का एक व्यवस्थित और क्रम से लिखा समूह वर्णमाला या अक्षरमाला कहलाता है। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, आई, ओ, औ। अयोगवाह, अंग, अह, अनुनासिक। वर्णों के भेद। वर्णों के मुख्य दो भेद होते हैं, स्वर और व्यंजन। एक, स्वर। जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है, अर्थात जिनके उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की मदद नहीं ली जाती, उन्हें स्वर कहते हैं। ये संख्या में ग्यारह होते हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, आई, ओ, औ। दो, व्यंजन। जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर वर्णों की मदद लेनी पड़ती है, उन्हें व्यंजन कहते हैं। हिंदी में व्यंजनों की संख्या तैंतीस है, जो इस प्रकार है। क, ख, ग, घ, अ, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, ड़, अड़, आगत ध्वनियाँ, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, श, त्र, ज्ञ, श्र। संयुक्त व्यंजन। व्यंजनों में से श, त्र, ज्ञ और श्र संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। ये दो दो व्यंजनों के मेल से बने हैं और इनका एक निश्चित लिखित रूप है। इन्हें संयुक्ताक्षर भी कहते हैं। श, क जमा श जमा अ बराबर कक्षा, क्षण, क्षत्रिय। त्र, त जमा र जमा अ बराबर पत्र, यात्रा, क्षत्रिय। ज्ञ, ज जमा य जमा अ बराबर ज्ञान, आज्ञा, यज्ञ। श्र, श जमा र जमा अ बराबर श्री, श्रम, आश्रम।
ज और फ व्यंजनों को हिंदी में अरबी फारसी शब्दों के प्रयोग के कारण रखा गया है, क्योंकि ये हिंदी की ज और फ ध्वनियों से भिन्न हैं और कुछ शब्दों के अर्थ में इनके प्रयोग से अंतर स्पष्ट होता है, जैसे सजा, सजा, फन फन आदि। अयोगवाह। हिंदी वर्णमाला में अंग अह का स्थान स्वरों के बाद और व्यंजन से पूर्व है। इन्हें अयोगवाह कहते हैं। अ के बिना इनका उच्चारण संभव नहीं है। अंग को अनुस्वार और अह को विसर्ग कहा जाता है। अनुस्वार व्यंजन का चिन्ह है, जैसे गंगा, डंडा, बंदर, खंबा आदि। विसर्ग का प्रयोग तत्सम शब्दों में होता है और बोलते समय ह की आवाज़ आती है, जैसे अतः, प्रातः आदि। अनुनासिक। चंद्र बिंदु अनुनासिकता का चिन्ह है। यह स्वरों का गुण है। इसको लिखने के लिए प्रत्येक स्वर या उसकी मात्रा के ऊपर चंद्र बिंदु लगाया जाता है, जैसे आंख, चाँद, हंसना, ऊँट, पूंछ आदि। हलंत या हल चिन्ह। सभी व्यंजनों में अध्वनि मिली रहती है। अरहित व्यंजन लिखने के लिए उसके नीचे एक तिरछी छोटी सी रेखा लगाते हैं, जिसे हलंत कहते हैं, जैसे शुद्ध, लट्टू, विद्यालय आदि में। द्वित्व व्यंजन। जब किन्हीं दो समान व्यंजनों को मिलाकर लिखा जाता है तो वे द्वित्व व्यंजन कहलाते हैं, जैसे क जमा क, कक बराबर पक्का, च जमा च, चच बराबर सच्चा, ट जमा ट, टट बराबर खट्टा, न जमा न, नन बराबर प्रसन्न, म जमा म, मम बराबर चम्मच। र के रूप। र एक ऐसा व्यंजन है जिसे अलग अलग ढंग से लिखा जाता है, जैसे रेफ रूप, पदेन रूप, कर्म, मर्म, धर्म, सर्प, कर्म बराबर क जमा अ जमा र जमा म जमा अ, रेफ। क्रम क जमा र जमा अ जमा म जमा अ, पदेन। ट्रक बराबर ट जमा र जमा अ जमा क जमा अ, पदेन। क्रम, भ्रम, ट्रक, ड्रामा। धर्म बराबर ध जमा अ जमा र जमा म जमा अ। भ्रम बराबर भ जमा र जमा अ जमा म जमा अ। ड्रामा बराबर ड जमा र जमा आ जमा म जमा आ।
ध्यान दो, र के साथ उ की मात्रा और उ की मात्रा विशेष ढंग से लगाई जाती है। र जमा उ, रू, रुपया, रुचि, रुकना। र जमा उ, रू, रूप, रूपा, अमरूद। पदेन र और री का अंतर। ग्रह, प्रथा, व्रत, र, पदेन। गृह, प्रथा, वृत्त, री, मात्रा। व्यंजन के साथ स्वर का जो रूप या चिन्ह लगता है, वह मात्रा कहलाता है। प्रत्येक स्वर की अपनी मात्रा होती है। हिंदी वर्णमाला के प्रत्येक व्यंजन में अस्वर मिला रहता है, अतः उसकी अलग से कोई मात्रा नहीं होती। सभी स्वर मूल रूप में भी प्रयुक्त होते हैं और मात्राओं के रूप में भी। स्वर, मात्रा, स्वर रहित वर्ण, मात्रा वाला व्यंजन, मूल स्वर युक्त शब्द, मात्रा वाला शब्द, अ अ की मात्रा, क क, अनार, कलम। आ आ की मात्रा, क, का, आम, कान। ई, छोटी की मात्रा, क, की, इमली, किताब। ई, बड़ी की मात्रा, क, की, ईद, कीमत। उ, छोटी उ की मात्रा, क, कू, उदास, कुत्ता। ऊ, बड़ी उ की मात्रा, क, ऊ, ऊन, कूड़ा। री री की मात्रा, क, क्री, ऋषि, कृपा। ए ए की मात्रा, क, के, एक, केश। ऐ ऐ की मात्रा, क, कई, ऐनक, कैसा। ओ ओ की मात्रा, क, को, ओस, कोयल। औ औ की मात्रा, क, कौ, औरत, कौन। हमने सीखा, वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वरों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है, जबकि व्यंजनों का उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है। स्वरों का प्रयोग उनके मूल रूप में भी होता है। व्यंजन के साथ लगने वाले स्वरों के विशेष चिन्ह मात्रा कहलाते हैं। संयुक्त व्यंजन चार हैं, श, त्र, ज्ञ, श्र। वर्णों का निश्चित और क्रमबद्ध समूह वर्ण।